हेलो, नमस्कार, किसान साथियो, मेरा नाम दलभीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए एक खेती से जुड़ी नई वीडियो लेकर आया हूं इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूं कि गवार की खेती किस तरिके से करे जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा इंकम प्राप्त हो गवार की खेती के लिए उप्यो कुछ में कौन सा है गवार की खेती के लिए फसल सकर पनाना क्यों जुरूरी है गवार की खेती के लिए कौन सा बीज़ का सुनाव करे कौन कौन सी इसकी उन्नत किसमे है किस तरह में बीज़ का पुचार करना है और इसके लिए में बीज़ की मातरा की कितने जूट पड़ेगी इसकी खेती शित्ता ऐसी शित्तरों में की जाती है गवार के खेती के लिए जल परबंदन का होना बहुत जूरूरी है और इसमें केट परबंदन और रोक परबंदन भी बहुत जूरूरी है इसके बाद हम इसके कटाई वा कटाई करते हैं अब हम बात करते हैं कि इसकी बजाए के समय कौन कौन से साथ़ाने रखे जिसके 20 vastuse fee, कम खर्चवा कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा प्रापत हो, जैसित के अच्छी इंकम प्रापत हो इस वीडियो को अन्त तक जुरूर देखे, ताक कि आपको खिती से जुरु सुभी जानकारी प्रापत हो अगर आप चैनल पर नई हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जुरू करें तक कि इन्ने किसानों को जानकारी प्राप्त हो अगर आप और आने वाली वीडियो पर नोटिफिकेशन आपको मिलती रही, चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अर्थ सुसक्राइब इलागों में होती है, यह गरम ओसम की फसल है, जिसे बाज़रे के साथ मिला कर बोया जा सकता है इसे अरी सबजी के रूम में भी इस्तेमाल किया जाता है, कुछ जगों पर इसे अरे चारे के रूम में भी प्रियो करते है इसका अच्छा दाम भी मिलता है, इससे किसान सलाना लाखोर उपए की कमाई कर सकती है इसकी खेती मुख्यतों पर राजस्तान, हरियाना, उत्तरपदेश, एंपिवा, महाराष्टर के कुछ इस्सों में की जाती है महाराष्टर में लगवग 9.1.6 में इसकी खेती की जा रही है कर्शी विवा के अधिकारियों ने बताया कि पस्वों को गवार खिलाने से उनमें तागत आती है तो धारू पस्वों की दूद देने की समता में वर्द्य होती है गवार से गौंद का निर्मान भी किया जाता है गवार गमगाप योग अन्यक उत्पादों में होता है गवार फली से स्वादिष्ट सब्जी बनाई जाती है इसका इस्तेमाल दालता सूप बनाने में भी क्या जाता है गरामिन चेतरों में यह एक काफी लोग पीडिया फसल है हेलो नमसکार, मेρे जूटूब चैनल में स्वागत है मेरे जूटूब चैनल का नाम इंडियन टेकनिकल फार्मिंग है आज मैं आपको 67610 वराय το की कुछ विशहसताओं के बारे में बताता हूँ 6610 वरायटर की वैदावार सबसे ह्छे होती है इस वराइटी की मांग सबसे ज़्यादा होती है यह वराइटी अडियाना वाराजस्तान में सबसे ज़्यादा बुवाई की जाती है एक अंकट के लिए 2-3 की जी बीज प्रियापतर रहता है इसकी विजाए मद्धें वालकीमिटी में की जा सकती है इसके एक पैकट के बीज की किमत 600 रुपए होती है इसकी पैदावार भी जबरदस्त होती है इस वराइटी में किसी भी प्रकार की कोई बिमारी नहीं आती इसकी विजाए सिचिता ऐसी सिचित शेतरों में की जाती है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट इंडियन टेकनिकल फार्मिंग को सब्सक्राइब करें धन्यावाद गवार की खेती करते समय हमें कुछ सावदानिया रखने रचिए नंबर एक गवार की खेती के लिए उप्यूकत समय हमें नंबर दो खेत का चुनाओ नंबर तीन मिट्टी की जांच नंबर च्यार पाने की जांच नंबर पांच गवार की खेती के लिए भूमी नंबर च्यार की खेती के लिए जलवाई हूँ नमबर 7 खेत की त्यारी, बाराथ, फसल पत्यती या फसल चक्कर, नमबर 9 बीजगा चुनाओ, बीज के उननत किसमें, बीजगा उप्चार, बीजगी मातरा, नमबर दस बिज्जाई या फसल की बुवाई, नमबर ग्यारा फसल की बुवाई, थदा ऐसी सिचेतरों में, नमबर बारा खर्पतवार की रोगताम, नमबर तेरा तिस तिन के बाद निराई या गुडाई, नमबर चवदा तिस दिन बाद सिचाई, नमबर पंदा अजल का परबंदन, नमबर शोड़ा कीट वाई रोगा परबंदन, नमबर शोड़ा इंसेक्टिस साइड वाई टोनिक का स्प्रे, नमबर शता कटाई फिर कडाई फिर पंडारन, ये मुक्चे सावदानी है जो में ग गवार की खेत्ती के लिए उप्यूकत समय, गवार की खेत्ती खरीब और गर्मी के मौसम में की जाती है, कालीन फचल की वाई के लिए मई मेंने का परतम खोड़ा उप्यूकत समय है, ये आप नेरी पानी से भी कर सकते हैं, देरी से वाई करने पर पैदावार पर प्रतिकल प्रबाव पड़ता है, वर्षा रितुक की फसल की भुवाई के लिए जून वा जुलाई उप्युकत समय है, वर्षा दारीच छेतरों में जुलाई मा में वर्षा आगमन के समय ही गुवार की भुवाई कर देनी चाहिए, बजार में बाजरा की बहुत सी वराइटी अब भीजाए के लिए हम खेत का चुनाव करते हैं, अगर पहले उस खेत में सर्सो की विजाई की थी, तो सर्सो के फनों को रूटोवेटर की साथा से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे, ताकि सर्सो के फनों खेत में अच्छी तरह से मिटी में मिल जाई, फिर आप हैरोगी साता से दो तीन बार अच्छी तरह से जुताई कर दे फिर आप लेजलेवर की साता से खेत को संतल कर दे अगर खेत पिरानी है तो आप रोटावेटर की साता से दो तीन बार जुताई कर दे फिर आप हैरोगी साता से उसकी एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे या फिर आप कल्टिवेटर की सायता से एक गहरी जुताई कर दे अगर खेत नहरी है तो उस खेत को लेजर लेवलोर की सायता से संतल कर दे ताकि कि खेत की सिचाई अच्छी तरक्षी हो जाई मिट्टी की जांच, सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांच करवा ले जिससे हमें यह पता जल जाता है कि यह मिट्टी में कौन-कौन से पॉसकतों की कमी है वो खेत की मिट्टी किन-किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टी में कौन-खौन शी फचले उगाई जा सकती है जैसे कहूं, चन्ना, अरहर, सरसू, राया, बरसीन, कन्ना, अलू, मक्का, बाजरा, कपास मिट्टी की जाच से हमें यह पता जल जाता कि इस मिट्टी का पी-च मान कितना है और इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है पाने की जाँच अगर आप फसल की विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तेमाल करते हैं तो यह सभी प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज गौन-कौन सो पतिस्ट हो जाता है अगर आप टीवल के पानी से फसलों की विजाई करते हैं तो आप सबसे पहले टीवल के पानी की जाँच करवा लिए अगर टीवल का पानी पीने में मिठा है तो इसमें पानी का पीपिम जादा हो सकता है और बीज गौन के समय या एक समस्या बन जाता है अगर पाने का PPM 1000 से कम है तो यह सभी परकागी फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बेजगांकून 100% हो जाता है अगर पाने का PPM 1000 से जाज़ा है तो इसमें बेजगांकून सही तरिक्के से नहीं हो पाता है इसलिए पाने की जांच करवाना बहुत जुरूरी है गुवार की फचल में मेट्वल के पानी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे गुवार की फचल ची नहीं होती है अगर सिचाय के लिए जूरत पड़े तो हमें नेरी पानी का ही इस्तेमाल करना चाहिए खेत की त्यारी हुए गुबरगी खात, अगर आप खेत में गुबरगी खात का इस्तिमाल करते हैं तो आठ से दस टॉल डी एक अंकट के लिए प्रयापत रहती है गुबरगी खात जमीन में अच्छी तरह भी खायकर जमीन को सुमतल कर देना चाहिए कि सारी हुए लवनिय भुमी जिसका प्याच मान साड़े साथ से साड़े आठ तक हो वहीं पर गुबरगी खेतिया सानी से की जा सकती है गुबर के लिए एक जुताई मिल्टी परलटने वाले हल या डिसक हैरों से क्रोष जुलाई जुताई कर पाटा लगा देना चाहिए खेत में करपतवार कम पनपते हैं गुबर फसल के लिए जलवायू गुबर एक सुका सहन करने वाली वा गरम जलवायू की फसल है यह उन्च चैतरों में असानी से उगया जा सकती है जहां पर ओसी वार्शिकवार साथ 30 से 40 संटीमेटर तक होती हो विजों के अंकूर्ण व में फूल वय फलियों का निर्मान के वर्क खरीब के मौसम में ही होता है अत्यदिक बारिस वर्साथ ठंड को यह सैन नहीं कर पाती है जिन चैतरों में अत्यदिक गरमी पड़ती है पंतु सिचाय की सुविद्धा उपलब्ध है वहां पर गुवार की खेती से बरपूर पै है खरीब के गरम और आदर जलवाईयों के काण पेड़ों की वर्दी बहुत अच्छी होती है सर्दी के मौसम में इन फसलों की के तिलाब दैग नहीं होती है यह फसल सभी परकार के मिट्टी में उगाई जा सकती है अच्छी जल्म निकास वाली मद्यम से भारी मिट्टी म जदी मिट्टी की सतह 7-8 की बीच है तो फसल अच्छी तरह से विक्षित होती है जिसे फसल की पैदावार में अच्छी वर्दी होती है फसल पत्ति या फसल चकर फसल चकर को क्रोप रोटेशन के नाम से भी जाना जाता है किसे निस्चित बहुमी में निस्चित समयबारी फसलों को लगातार अदल बदल कर वोना ही फसल चकर कराता है फसल चकर का मुद्ध क्यों देशिया किसी भी तरह के पोद्धे के लिए भूमे में मुझूद पोशक्दतों के उस्दूपयों किसे भूमे की बहुतिक और जेविक सित्ति में संतुलब बनाये रखना होता है लगातार फसल चकर अपनाने से किसान भाई को फसल में आने वारी की तरह की प्रिशानियों से चुटकारा मिलता है फसल चकर का इस्तेमाल कर किसान भाई अपनी भूमे में से लगातार अच्छी फसल ले सकते है और इसके पनाने से खेट की उर् curriculum सकता भी बनिये रहती है ज जिसके कारण बुमी में विशेले गुण आ जाते हैं, बुमी के अंदर विशेले गुण उत्पन हो जाने पर बुमी पहम पाई जाने वाली चोटी प्योगी मित्तर की टनाश्ट हो जाते हैं और बुमी दीरे-दीरे बंजरू रूप जान करने लगती है। फसल चक्कर के फाइदे फसल चक्कर के बनाने से बुमी की उर्ख सकती बनी रहती है। फसल चक्कर के बनाने से बुमी में अमल यह और सारी गुण पोशकतत्तों और जविक पदार्तों की मातरा संतुलित रहती है। फसल चक्कर के अपनाने से फसल में कई तरह के कीट और बीजनित रोग नहीं लगती है। इसके अपनाने से फसलों में पैदावार अधिक मातरा में प्राप्त होती है। जिसके गुणबता भी अच्छी पाई जाती है। बूमी में फसल चकर अपनाने से रसानिक उरुक कम मा पढ़ाकर्ची भी कम वो जाता है फशल्चकर के दोरान फली वारी फ़स्लों के बहुलने खेट में नाइन्ट रिजम कि पूर्ति बनी रहती है। फशल्चकर अपनाने दीजन से खेट में कमी देखने को मिलती है क्योंकि फशल्चकर करاشा धुक्रकर के जिन फसलों की जड़े अधिक गराई में जाते हैं उन्हें उगाना चीए। आज फसलों की उगाने के बाद दो से तिन साल में एक बार धने लने फसल को जुरूर उगाना चीए। देख गुड़ाई वाली फसलों के बाद कम गुड़ाई की जूर्ट वाली फसलों को उगाना ची है, देख शिचाई वाली दान जैसी फसलों के बाद कम शिचाई वाली जूर्ट की फसलों को उगाना ची है, देख लेने वाली फसलों के बाद जिन फसलों की उरुकी का पिकम आव सकता हती है उन्हें उगाना चाए इस फरकार हमें फसल सकर अपनाना चाहिए भीज का चुनाő हमें एक ऐसी वरैटी का चुनाव करना होता है जो वरैटी अच्छा उत्पादन देते हो जिसका उत्पादन ज्यादा से ज्यादा होता हो और जिसकी मारकेट में बहुत जादा मांगो और उसका बाव भी अच्छा हो क्योंके एक बड़ीए क्वालिटी का बीजी हमें का अच्छा उत्पादन और मुनाफ़ा दे सकता है बीज की 19 किस्मे गौर की 19 किस्मे बजार में गवार की कई उनत किसमें देखने को मिल जाती है जिने चारे दाने और अरीफलियों के दार पर तीन बागों में बाटा गया है उनत किसमें इस प्रकार है दानों के लिए उनत किसमें अजज़ी 365, अज़ी 563, 220 अरीफलियों तो उनत किसमें IC 318, M83, पुसा मोस्मी अरेचारे के लिए उनत किसमे ये मुख्यत अरेचारे के लिए उप्योग की जाती है बंदेल गवार 3, गवार करानती, बंदेल गवार 2, गोराट 80, बंदेल गवार 1 अगर आप पैदावार के लिए उपयोग करते हो तो दाने वाले उनत किसमों का ही चुनाव करना चाहिए अगर आप एरेच चारे के लिए उपयोग करते हो तो एरेच चारे वाले उनत किसमों का उपयोग करना चाहिए अगर आप फलियों के लिए उपयोग करते हो तो अरिफिलियों वाली उनत किस मुका चुनाओ करना चाहिए गौर के बीजों की मातरा वह बीज उप्चार यदि आप गौर की फसल दानों और अरिफिलियों के लिए करना चाहते हैं तो एक एंकड के लिए दाने की फसल के लिए 5-6 kg बीज प्रियापत रहता है और अरिखाद फसल में 15-16 kg परतियंकड बीज की जूर्ट होती है इसके इलावा आप अरेचारे के लिए फसल का उपयोग करना चाहते है तो 16-17 kg बीज परतियंकड की जूर्ट होती है इन विजो क वार में फंपुद्ध या फंगस जैसे रोग ना लगे पुद्धोय में जड़ों के दिक मातरा में गांट फायदा करने के लिए ज्वानु रोद्दक राइजोबियम उरुक से उप्चारित कर लेना चाहिए एक एक एक्टर के खेत में 200 ग्राम की मातरा वारी दो पैकट जवानु रोद्दक की जूट होती है सबसे पहले हम अफायार यानि सबसे पहले हम फंगिसाइड से बीज को उपचारित करते हैं फिर इंसेक्टिसाइड से बीज को उपचारित करते हैं फिर आज जो भी हम कल्चर से हम उपचारित करते हैं फंगिसाइड को उपचार करने गवार्फसल गवार्फसल में खादें उर्वरक गवार दलानी फसल होने के का नाइट्रोजन की कुछा परती वातावरन की नाइट्रोजन को जोड़ों में उपसित पांटवार एक तरत की लिए जाती है लेकिन फसल की पावरेंबी कवस्ता में पोशक तक्तों की पुर्ति के लिए 20 किलो की मातरा बुवाई के समय खेत में डाल देनी चाहिए इसके तरित गवार की विजाई को बुवाई से पहले राज जोबियम कल्चर की 600 ग्राम मातरा को एक लेटर पानी वार डाइसोग्राम गुड के गोल में 15 किलो ग्राम भी इसको पचारित कर चाहा में शुका कर बोना ल की बुवाई की विद्धि अधिक पैदावार के लिए गोवार की बुवाई हमेशा पंक्तियों में करें बुवाई हलके कुंडों में अथा सीडर की साहिता से करें कुडों में पोदों की जोडों के पास वर्षा जल से भी अधिक संग्रित होता है जिससे पैदावार अध दिख मलती है और फसल की देखबाल करने में भी असानी रहती है गुवार के बुवाई पंक्ति से पंक्ति की दूरी 45-50 cm थता पुद्ध से पुद्ध की दूरी 10-15 cm करने चीए घराई 4-5 cm पर करने चीए बुवाई के समा भूमि में प्रयापत मातरा में नमी होने चीए जिस आप इसमें खर्पतवार नियंतर के लिए पेंडा में लिथिया 33% EC का 50-500 mm को डाइसो लेटर पानी में मिलाकर इसका चुटकाओ कर दे जिसे की केद में खर्पतवार नहीं होगे खर्पतवार नियंतर गवार के फसलों को खर्पतवारों से पूर्ण तया मुक्त रखना चीए समाने फसल बुवाई के 15-20 दिन बाद की तरह के खर्पतवार निकल जाते है जिसमें जंगली जूट जंगली चरी वद दूब गास पनूँक है गवार के फसल में इसमा समय पर नियराई गुड़ाई करके खर्पतवारों को निकलता रहना चीए इससे पूद्ध की जोड़ों का विकास भी अच्छा लता है और जोड़ों में वयू संचार भी बढ़ता है दाने वाली भसल में वैसालिन एक किलो पर ती एक्टेर की दरसे खेत में बुवाई से पूरों मर्दा की हो बिजाई के 30 दिन बाद खेत में खर्पतवार उग जाते हैं जिस खर्पतवार उगने के बाद हमें उसकी निराई या गुडाई आचसे ही कर देनी चाहिए निराई गुडाय करने के बाद अगर खेत की सिचाई करनी है तो 30 दिन बाद हम खेत की सिचाई कर सकते हैं जल परबंदन अगर खेत में पानी का बराव ज़्यादा हो सकता है तो हमें उसके जल निकासी का परबंदन करना चाहिए क्योंकि गुआर की फचलों में ज़्यादा पानी की जूट नहीं होती है गुआर की फसल में कीट वा रोग प्रवंदन दिमक फसल के पोदों की जोड़ों को खाकर ये नुक्सान पुचाती है बॉआई से पहले अंतिम जुताई के समय खेत में किलून पोस एक पांच पति सत्या कलोरिफाइस पाउडर बीश से पचिस किलो परती एकटर की दर से भूमिय में मिलाने चाहिए बॉने के समय बीश को कलोरिफाइस के टना सकी दो मिली लेटर मातरा से पत्ती किलोग्राम बीश की दर से पचायर कर बोना चाहिए नमबर दो कातरा इस कीट की लट पारंबे का वस्ता में फसल के पोदों को खाकर नुक्सान पुचाती है इसके नियंतन के लिए खेत के आस पास पाई रहनी चाहिए तथा खेत में प्रकॉप होने पर मिथाईल पैरथियोन या क्यूनोल फास एक पाइंट पास पत्ते से चुन की 20-25 किलोग्राम बातरा पत्ती अकड़ की दर से बुरुकनी चाहिए इसके नियंतन के लिए ट्रकॉप होने में गोल बनाकर पत्ती एक्टर की दर से चुटकाओ करना चाहिए वेक्ट्रियर बलाइट या गोहर की बहुत आनिकर बिमारी है इस बिमारी के उपर गोल अकार के दब्बे बनते है इस बिमारी के नियंतन है तो रोग रोधी किस्मों का उगाना चाहिए बिज को 2 ग्राम से ट्रेप्टो सैक्लिन से पत्ती किलो बिज की दर से उपचारित करकर बोना चाहिए भुवाई के 30 से 40 दिनों बाद खेत में फुटाओ बढ़वार फूलों की संक्या में जबर्दस्त वद्दी करने के लिए हमें पलानोफिक्स वा कल्टार जैसे टोनिक का इस्तेमाल करना चाहिए इसका उव्यों करने से फूलों की संक्या में जबर्दस्त वद्धी होती है फलियों की संक्या ज़्यादा से ज़्यादा बनती है फूल जड़ते नहीं है 15-20 दिनों के अंतराल में हमें 2-3 सप्रेख करने चाहिए चिपपवाय रैतेला की रोक थाम के लिए हम मोनो क्रोटोफास या इंडिकलोराइड या टाटा का असाटाप जैसे दुवाइक यह का चटकाव करना चीए अन्य केटवार रोक के रोक थाम के लिए आप अपने नजदिकी डोक्टर से भी संपरक कर सकते हैं इसके बाद जैसे ही पैदावार पसल की कटाई शुरू हो इ इसके बाद हम इसकी भूव में शुका लेना चीए इसके बाद हमें इसकी मष्णाइद काड़ाइ कर लेने चीए के असहीं प्सacia बढ़ान कर देना चीए अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आए तो इस यूडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर और इंडियन टेक्निकल फर्मिंग को सब्सक्राइब करें